नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं Ancient University Vallabhi के ऊपर, यानी कि आज के वीडियो का जो सब्जेक्ट है वो है प्राचीन विश्वविद्यालय वल्लभी। और ये विश्वविद्यालय प्राचीन समय में भारत का उच्च शिक्षा का केंद्र हुआ करता था, जैसे कि आपका तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, उसी तरह से ये भी प्राचीन विश्वविद्यालय का उच्च शिक्षा का केंद्र था, जो था आपका वल्लभी विश्वविद्यालय। तो देखिए, पॉइंट वाइज आज की वीडियो में हम जो भी महत्वपूर्ण बिंदुएं इससे जुड़ी हुई बनती हैं उसके ऊपर डिस्कस करेंगे, ताकि आपके यूजीसी नेट के एग्जाम में अगर इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछा जाए तो उसका आप सही जवाब दे सकें। साथ ही साथ अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी आज का वीडियो बहुत ही मूल्यवान रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले हम जानेंगे कि यह प्राचीन विश्वविद्यालय को किसने स्थापित करवाया था। तो देखिए, इस प्राचीन विश्वविद्यालय को स्थापित करवाया था मैत्रक किंग भट्टारका। मैत्रक किंग भट्टारका ने इस विश्वविद्यालय की स्थापना कराई थी। और किस शताब्दी में कराई थी? छठवीं शताब्दी। छठवीं शताब्दी में मैत्रक किंग भट्टारका ने इसका स्थापना कराया। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको बता दें कि प्राचीन विश्वविद्यालय जो वल्लभी है वो पुराने समय में गुजरात के सौराष्ट्र में स्थित था, जो आज वल्लभीपुर के नाम से जाना जाता है, जो गुजरात के भावनगर जिले में स्थित है प्रेजेंट टाइम में। और वल्लभी 460 से 775 ईस्वी के दौरान मैत्रक साम्राज्य की राजधानी यानी कि कैपिटल भी रही थी। थर्ड पॉइंट अगर देखते हैं, कहा गया है कि यह विश्वविद्यालय प्राचीन समय में बौद्ध धर्म के शिक्षा का प्रमुख केंद्र माना जाता था, यानी कि प्रमुख केंद्र था ये बौद्ध बुद्धिस्ट एजुकेशन का। और बुद्धिस्ट एजुकेशन में दो संप्रदाय देखा जाए तो होता है, एक आपका हीनयान और एक महायान। तो यहाँ पर प्रमुख रूप से हीनयान की शिक्षा दी जाती थी। तो प्राचीन विश्वविद्यालय वल्लभी बौद्ध धर्म का देखा जाए बुद्धिस्ट एजुकेशन का इंपॉर्टेंट ये सेंटर हुआ करता था प्राचीन समय में, ये आपको ध्यान रखना है। और मुख्यतः यहाँ पे हीनयान संप्रदाय का यहाँ पे शिक्षा दिया जाता था। अगले पॉइंट में देखा जाए तो कहा जा रहा है कि यह विश्वविद्यालय शिक्षा के क्षेत्र में नालंदा का प्रतिद्वंदी माना जाता था कुछ समय के लिए प्राचीन समय में। यानी कि जब आपका देखा जाए कि नालंदा विश्वविद्यालय रन कर रहा था, उसके बाद ये भी विद्यालय रन करना स्टार्ट किया, तो उस समय ये एक तरह से एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से प्रतिद्वंदी माना जाता था नालंदा का। आपको हम बता दें कि बौद्ध धर्म के सिद्धांतों के अलावा यहाँ पे ब्राह्मणिज्म सॉरी ब्राह्मिक ब्राह्मणिकल साइंस की शिक्षा दी जाती थी, ब्राह्मणिकल साइंस को पढ़ाया जाता था तथा साथ ही आपके जो धार्मिक सिद्धांत थे उसके अलावा यहाँ पे प्रमुख रूप से जो विषय यहाँ पे छात्रों को पढ़ाए जाते थे वो थे आपके सबसे इंपॉर्टेंट नीति, नीति यानी कि पॉलिटिकल साइंस, आपका वार्ता, वार्ता में आपका होता था बिजनेस और एग्रीकल्चर, फिर आपका एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाया जाता था यानी कि प्रशासन, उसके अलावा आपका रिलीजियस थॉट यानी कि धार्मिक विचार यहाँ पे पढ़ाए जाते थे, स्पेशली आपका बुद्धिस्ट, ठीक है। उसके अलावा आपका अकाउंटेंसी था, उसके अलावा आपका लॉ था, इकोनॉमिक्स था, इन प्रमुख विषयों की यहाँ पे शिक्षा दी जाती थी छात्रों को। और यह विश्वविद्यालय मुख्य रूप से अर्थशास्त्र, आपका नीतिशास्त्र और आपके चिकित्सा के लिए प्राचीन काल में बहुत ही फेमस हुआ करता था। तो इस विश्वविद्यालय को हम अर्थशास्त्र, चिकित्सा शास्त्र और नीति शास्त्र के लिए जानेंगे कि यह काफ़ी फेमस था। कहीं पे आपके एग्जाम में इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछ ले तो आप करेक्ट आंसर दीजिएगा। और आमतौर पे यहाँ के जो स्नातक होते थे यानी कि जो ग्रेजुएट हो जाते थे, उन छात्रों के को देखा जाए तो यहाँ के राजा जो होते थे वो राज्य सरकार में सहायता के लिए या सहायक के तौर पे यहाँ के जो स्नातक होते थे जो छात्र, उसको नियुक्त किया जाता था, उसको नियुक्त करते थे अपने राज्य सरकार में। तो देखा जाए तो यहाँ पे एक तरह से प्लेसमेंट का काम भी चलता था इस विश्वविद्यालय में। और प्राचीन विश्वविद्यालय वल्लभी के दो प्रमुख विद्वानों के नाम फेमस हैं, एक आपका गुणमती और एक आपका स्थिरमती। ये दो नाम आपका याद रखना है, आपको याद रखना है ताकि एग्जाम में अगर पूछ दिया जाए कि गुणमती और स्थिरमती विद्वानों के नाम किस प्राचीन विश्वविद्यालय से जुड़ा है तो आप इसका करेक्ट आंसर देंगे।
आगे हम लोग समझते हैं कि इस विश्वविद्यालय की जानकारी कैसे और किसके द्वारा प्राप्त होती है। तो देखिए, जैसे कि इस विश्वविद्यालय में, प्राचीन विश्वविद्यालय में सिर्फ भारत के नहीं बाहर के लोग भी शिक्षा लेने के लिए यहाँ पे आते थे। तो सातवीं शताब्दी में, आपके सातवीं शताब्दी में या कहा जाए सेवेंथ सेंचुरी में चीन का एक यात्री था जिसका नाम था जुआन जैंग। वो यहाँ पे भ्रमण करने के लिए यहाँ पे आया और उस दौरान उसने यहाँ की प्रसिद्धि समृद्धि को देखा। और जब ये यहाँ पे आते हैं तो उस समय बताया जाता है कि यहाँ पे 6000 से ज़्यादा देखा जाए भिक्षु यहाँ पे अध्ययन करते थे तथा कहा जाता है कि लगभग 100 यानी कि 100 मठों में इनको रहने की व्यवस्था थी, यानी कि आवास की व्यवस्था हुआ करती थी। उसके अलावा इस विश्वविद्यालय के संरक्षण का जो कार्य करने का जिम्मेदारी जिसके ऊपर होता था, उस समय देखा जाए तो जो मैत्रिक किंग थे, मैत्री एम्पायर जो था, ठीक है, उनके राजाओं का कार्य था कि इसको, इस विश्वविद्यालय को देखना, उसका संरक्षण का कार्य करना तथा साथ ही साथ यहाँ पे पुस्तकालयों के लिए भी इन राजाओं ने भारी अनुदान दिया था। साथ ही यहाँ के नागरिकों में देखा जाए तो काफ़ी अमीर और उदार व्यक्ति भी हुआ करते थे, जो संस्था को चलाने के लिए आवश्यक देखा जाए तो फंड या कहा जाए धन उपलब्ध कराते थे। और आपको बता दें कि छठवीं शताब्दी से लेकर बारहवीं शताब्दी तक यह आपका प्राचीन विश्वविद्यालय जो वल्लभी था वह बुद्धिस्ट एजुकेशन का बहुत ही प्रसिद्ध या फेमस देखें तो सेंटर के रूप में प्रख्यात था। आपको बता दें कि इसका अंत कैसे होता है, इस विश्वविद्यालय का अंत कैसे होता है। तो कहा जाता है कि 775 आपके ईस्वी में, आपके ईस्वी में जो संरक्षक राजा होते थे, इस विश्वविद्यालय का जो संरक्षक का कार्य करते थे, उनको अरब से आए आक्रमणकारियों के कारण देखा जाए तो बहुत हानि हुई, उन्होंने दम तोड़ दिया, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी इनके जो राजाओं के उत्तराधिकारी हुआ करते थे, उन्होंने भी संरक्षण का जिम्मा उठाया इस विश्वविद्यालय, प्राचीन विश्वविद्यालय का। उन्होंने भरपूर धन भी दिया, उन्होंने संरक्षण का कार्य भी किया। पर माना जाता है कि बारहवीं शताब्दी के अंत तक, बारहवीं ट्वेल्व सेंचुरी के लास्ट तक विश्वविद्यालय की शैक्षिक गतिविधियों का रफ्तार जो था वो धीरे-धीरे मंद होता गया, जिसका कारण यही था कि राजाओं का अंत होना, जिसके साथ विश्वविद्यालय का भी अंत हो गया। क्योंकि देखा जाए तो स्टार्टिंग में जिन राजाओं ने इसको इस्टेब्लिश किया, वो नहीं रह गए। तो उसके बाद के जो लोग आएंगे उसके अंदर देखा जाए तो उतना उस विश्वविद्यालय के लिए प्रेम भी नहीं रहेगा। तो धीरे धीरे देखा गया इस विश्वविद्यालय का अंत हो गया। ठीक है, तो इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आपको पूछना हो पूछ सकते हैं। और जब तक कि वीडियो नहीं लाते हैं, नेक्स्ट अपडेट नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।